हेलो फ्रेंज वेलकम तो मैं चैनल और वेरी वेरी गूद इवनिंग तो आज है वेटनेस डेए 26th जून तो मैं मेरा जो ये व्लॉग है मैं आज इवनिंग से स्टार्ट कर रही हूँ तो मेरा जो घर से बाहर आप ये व्यू देख सकते हो ये सच में काफी अच्छा लगता है जब भी मेरा मन होता है मैं यहाँ पे आके थोरी देर मैं खरी हो जाती हूँ और बस बाहर की तरफ देखती रहती हूँ बहुत अच्छा व्यू है बहुत अच्छा लगता है तो इसल अच्छी तरह और अभी रोहन स्कूल से आ गया है और वो स्नैक्स कर रहा है अपना तो आज मैंने उसे एक पैनकेक टाइप बना के दिया है एक अंडा लिया था मैंने और उसके साथ थोरासा आटा मिक्स करके और कुछ भी अगर वेजिस हम देना चाहते है तो हम एध कर सकते है तो बस इसी तरह से मैंने ऐक पैनकेक बना के दिया था जो उसे काफी पसंद है और अभी मैं अपने लिए थोरासा स्नैक्स बना रही आज एक्चिली मेरे हस्बेन थोरा जल्दी आ गए थे तो हमने सोचा कि हम स्नैक्स में कुछ मतलब हम बेंगॉली स्पेशल हम बोलते हैं मूरी माखा जो पॉप्ट राइस होती है मूर्मूरे होते हैं उसको बस चाट की तरह बनाते हैं तो वो हम खाएंगे तो उसके लिए मै बस आलू को चॉप करके मैं बॉल करने के लिए रख दूँगी और बाकी कुछ भी ओनियंस में आज जादा कुछ मैंने नहीं दिया हैं बाकी नहीं तो इसमें जो खीरा होता है क्यूकंबर फिर टमाटर बहुत कुछ इसमें डलते हैं लेकिन मैंने सिफ ओनियन और आलू औ का और रोहन के लिए जो मैं पैंकेक बनाती हूं उसका और हमारे लिए जो स्नैक्स मैंने बनाया था सिंफल है बिल्कुल है लेकिन मैंने वो दिखाया नहीं क्योंकि अगर वो दिखाती तो मेरा ब्लॉक का जो लेंग्ट है वो काफी जादा बढ़ा हो जाता तो इसलिए मै मैंने वो दो रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर नहीं की, मैं किसी दिल पक्का आप लोगों के साथ शेयर करूंगी और दिखाऊंगी कि मैं किस तरह से बनाती हूँ हेलो फ्रेंद तो बस आज मैं जैसे आप लोगों के साथ मेरा जो इवनिंग रुटीन है जनरली मैं अपने इवनिंग मैं कोशिश करती हूं कि मैं अपने बेटे के साथ ही पेंट करूं अपना इवनिंग टाइम लेकिन हाँ बहुत टाइम पे ऐसा नहीं हो पाता है क्योंकि अब इनर का परपरेशन भी दिनर का परपरेशन है नाफ करोंगी तो उसके पहले का ताइम होता है तो मैं सोचती हूँ कि उसके साथ सब्स्पेंट करूँ जतना भी काम रहे मैं साइड मेरी कोशिश रहती है क्योंकि एक बच्च्च अज रहता है मौनिंग से अफ्टरनून तो वो अने के बाद अन्दर भी उसी बहुत सारी आपोते होती है ज recent तो दीघोन के साथ थздफ़ा सा चाहते है , तो हमें भी थोड़ा सा ताइम जाहिए मैं जीआ डधिए तय सवा और मेन फुलि इस करती है। तो रॉस भी हम उना दोटको करते है हैं कि क्या हुआ स्कूल में, क्या नहीं हुआ, अपने क्या क्या खिया, तो यह सब बाते होती है फिर कुछ गेम्स वगेरा हम खेल लेते हैं अभी तो जैसे वेदर ठीक नहीं है, दो तीन दिन से बहुत ही क्लावडी है तो इसलिए यहां पर हमारे, मतलब हमारा जो अपार्टमेंट है, वहां पास सी दो-तीन ग्राउंड है बहुत बरे-बरे ग्राउंड है, तो जब क्लावड अच्छा रहता है, वेदर अच्छा रहता है तो मैं जाती हूँ, कभी रोहन को लेके, तो वहां पर खेलता है और वैसे ही, उसके फ्रेंज भी है यहां पर, तो कभी-कबार उन लोगों के साथ भी वह खेल लेता है तो इस तरह से, और अगर कहीं पर जाना नहीं हुआ, तो घर में मम्मी ही है, उसकी बेस फ्रेंड तो मम्मी को ही, जो जो खेलना उसको पसंद है, हमें थोड़ा बहुत टाइम देना होता है तो दिनर वगेरा होने के बाद, मैं रोहन को फस्स दे देती हूं क्योंकि वह खाना क्योंकि थोड़ी बहुत खेलता है फिर वह सो जाता है क्योंकि अगर बच्चे जल्दी सो जाए तो उनके लिए अच्छा है क्योंकि उनको रेस्ट लेना काफी जाद इंपोर्टन्ट है क्योंकि अभी उनको नींद की काफी सथ जरूरत होती है तो जितना बॉड़ी रेस्ट करेगा वह अच्छा है क्योंकि नींद उनके लिए बहुत बहुत इंपोर्टन्ट है नींद हम सब के लिए इंपोर्टन्ट है लेकिन हा बच्चों के लिए बच्चों के लिए आप जल्दी आजाते हैं तो बस साथ में फो लोग खेल लेते हैं और उनका थोड़ा सा काम जादा रहता है थोड़ा लेट होता आने में तो रोहन तब तक सो ही जाता है फिर पापा के साथ उसका मतलब वोलोग मिलते हैं इसलों के टाइम और आप लोग भी मुझे बता ला कि कि आप लोगों को मेरा व्लॉग कैसा लग रहा है अगर कुछ भी आपके सजेशन्स हो कुछ भी व्यूज हो प्लीज मुझे कॉमें जरूर बताईएगा क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट के बिना मैं आगे नहीं बर सकती तो वस मैं भी कोशिश करती रहूंगी कि मैं अच्छा काम करूँ और अच्छे से व्लॉग्स बनाओ तो चलिए मैं मिलती हूँ आप लोगों के साथ फिर से जब डिनर बनाती हूँ मैं आप लोगों के साथ मिलती हूँ और यह रोहन का और मेरा एक स्पेशल गेम है जिससे रोहन बहुत खुश होता है और मुझे भी काफी मतलब enjoyment मिलती है यह गेम उसके साथ खेल के बस कुछ भी नहीं है यह एक virtual गेम आप बोल सकते है तो बस इसी तरह से हम दोनों कुछ time spend कर रहे हैं साथ में और मैं अभी ज में बना रही हूं रोटी पालक डाल और साथ में मसाला भिंडी या फिर भिंडी मसाला कुछ भी हम बोल सकते हैं डाल को मैंने बॉल होने के लिए चला देया था डाल अल्मोस्ट बॉल हो चुका है और मैं डाल जब भी बॉल करती हूं साथी साथ मैं हल्दी पाउडर और न चॉप टोमेटो, और साथ में थोरा सा पालक, स्पिनेच और कैरट, गाजर, तो इसी से मैं बनाओंगी आज का दाल, बहुत टाइम पे ऐसा होता है कि मैं गाजर को दाल के साथ ही बॉयल कर लेती हूँ, लेकिन आज मैंने गाजर को पालक के साथ ही मैंने कुख किया था, तो यह जल्दी कुख हो जाता है, इसलिए मैंने पहले से गाजर को बॉयल नहीं किया था डाल के साथ, तो बस अभी मैं कराई में तेल दे दूँगी, मैं मस्टर्ड ओल का यूज करती हूँ, मैंने मस्टर्ड ओल का ही यूज किया है, तो बस तेल थोरा सा गरम हो जाए, उसक दो थोरा सा में फ्राइ कर दूँगी, उसके बाद धीरे धीरे जो भी सब्सटी मैंने कातके रखे थे वह धीरे धीरे आड़ कर देंगी तो तो थोड़ा सा प्राई करने के बार तमाटर मैंने डाल दिया है और तमाटर ताक्सी वह जल्दी से कुख हो जाए, इसलिए मैं में थोड़ा सा सॉल्ट दे दूँगी थोड़ा सा नमक में एड़ कर दूँगी इससे टमाटर बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं मैंने सिफ एक दम कम मैंने जीरा पाउडर कुमिन सीट पाउडर और कश्मीरी रेड चिली पाउडर मैंने थोड़ी से दी है फिर उसको मिक्स करके जो पालक और गाजर मैंने काटके रखे थे मैंने उसको दे दिया और अच्छे से मिक्स करने के बाद बस इसको कुछ दे ढखके पका लूँगी फिर मैं इसमें दाल दे दूँगी मैंने दाल को थोड़ा सा गारा ही रखा है क्योंकि थोड़ा सा गारा हमें खानी थी तो जादा पतला मैंने नहीं किया यह अपने उपर डिपेंड करते हैं जिस तरह से हम बनाना चाहते हैं और मैंने जैसे कहा आपसे कि यहां पे आप देख सकते हैं कितना क्लावडी है वेदर पूरा आस्मान एकदम क्लावट से भड़ा हुआ है तो मैंने सोचा बस इसका एक छोटा सा ग्लिम्स में आपको देखा देती हूं और बस लास्ट में दो ग्रिन चिली देखे मैं ग्रिन चिली को स्लिट करके बहुत कम देती हूं क्योंकि रोहन बिल्कुल भी वो तीखा खा नहीं पाता है तो यह थोड़ी सी प्रॉब्लम है तो इसलिए मैं हमेशा एक फुल ही देती हूं जिसको अगर हमें खानी है तो हम ऐसे ही खा लेंगे उसके बाद मैंने एक औ अब बनाओंगी भिंटी मसाला तो बस भिंटी मसाली के लिए फर्स में भिंटी को चॉप कर लोंगी ऐसे ऐसे मीडियम साइज टुक्रों में मैं काट लोंगी इसको मैंने एक मेडियम साइज के प्यास को चॉप करके रखा है और यहां पे मैं अद्रक को ग्रेट कर लोंगी जनरली हम पेज बनाते हैं लेकिन मैं यहां पे ग्रेट कर लोंगी तो मैंने यहां पे अद्रक और लहसुन को ग्रेट करके रखा है जेनरली जब मैं भिंदी मसाला बनाती हूं तब मैं पहले भिंदी को फ्राई कर लेती हूं फिर मैं मसालो का प्रपरेशन करती हूं मसाले बनाती हूं लेकिन नॉर्मली जब मैं घर में बनाती हूं तो मैं भिंदी को फ्राई नहीं करती पहले मैं लास्ट में उसको मसालो में यहां पर तेल गरम कर लिया था फिर वहां पर जीरा दे दिया बस उसको थोड़ा सा भून के फिर उसमें मैं दे दूंगी हींग थोड़ा सा चला लेंगे फिर एड कर दूंगे जिंजर गार्लीक को मैंने ग्रेव करके रखा था इनको तब तक घूनेंगे जब तक गार्लीक का एक रॉसमेल होता है वह रॉसमेल चला जाए तब तक इसको भूह लेंगे फिल मैं इसमें अड़ कर दूंगी चॉप्ट ओनियन बहुत टाइम पर होता है कि मैं सबजी को चॉप करकी ही देती हूँ मैं जनरल इखरनी जैसा खाना बनाती हूँ मैं जैसा ही आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ और बहुत टाइम ऐसा होता है कि पेस्ट वो जरूरी होता है तो हमें उसका फ्यूरी या पर कोई चीज की पेस्ट बनानी होती ही है ओनियन अच्छे से फ्राई हो गए इसके बाद मैं चमातर को चॉप करके रखने थे वह आड़ कर दूँगी फिर नॉर्नली जैसे तरह से हम कुख रखते हैं अच्छे से उसको मैं कुख कर लोंगी फ्राइक कर दूँगी थोड़ा सा मैंने सॉल्ट एड़ कर दिया अब जो डेली के मसाले होते हैं बस वही मसाले अड़ करूंगी हल्दी पाउडर जीरा पाउडर कोरियंडर पाउडर और बस कलर के लिए थोड़ा सा कश्मीर रेचिली पाउडर मैं पहले कश्मीर रेचिली यूज नहीं करती है लेकिन हाँ एक साल से मैं यह थोड़ा थोड़ा यूज करती हूँ अच्छा लगता है थोड़ा सा कलर भी अच्छा आता है तो बस यहां पर मैंने भिंडी दे दी और इसको मैं अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लूँगी और अभी इसको लो टू मीडियम फ्लेम में मैं धख के कुक करूँगी सौड भी हम अपने तेस्ट के कॉर्डिंग ही देते हैं इसमें मैं बिल्कुल भी पानी अड़ नहीं करूँगी क्योंकि यह एकदम ड्राइ सब्जी अच्छी लगती है तो मैं बिल्कुल ड्राइ ही बनाऊंगी मसालों में जितना यह कुख होता है इसलिए मैं ढग ढग के इसको कुख कर रही हूं कि जितना यह मसालों में सॉफ्ट हो जाए उतना अच्छा है तो बस मेरी भिंटी बिल्कुल रेडी है और मैंने ऊपर से थोड़ा सा कोरियंडेल लीव और ग्रेन चिली देके इसको गार्निश कर लिया है थोड़ा सा मिक्स मैं कर लोंगी सच में यह बहुत ही टेस्टी बना था मेरी हस्बन को बहुत जादा पसंद आए तो बस हमारा आज का डिनर रेडी है दाल और मसाला भिंडी और साथ में मैंने रोटी भी बना लिया था बस वो मैंने दिखाया नहीं तो यह है हमारा डिनर आप सबको आज का मेरा यह व्लॉग अच्छा लगा है और आप लोग प्लीज मुझे सपोर्ट करते रहिए ताकि मैं और आगे बढ़पाऊं तो अगर मेरा यह व्लॉग अच्छा लगा है तो इसे एक लाइक जरूर कीजिए और कॉमेंट करके मुझे जरूर बताना कैसा और मेरा चानल अगर अच्छा लग रहा है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए और सब्सक्राइब जो लिखा रहता है रेट कलर में उसको क्लिक करने के बाद आप साथ में उसके पास ही देखेंगे एक बेल साइन है एक बेल आइकॉन है जिससे नोटिफेकेशन मिलती है तो आप जरूर उसको क्लिक कीजिएगा अगर आप उसको क्लिक नहीं करते तो जो भी मेरे न्यू वीडियो साते है या फिर जो भी मेरे नए व्लोग जाते है उसके नोटिफेकेशन आपके पास नहीं जाएंगे तो फ्रेंज आप सब बहुत बहुत अच्छे से रहिए और अच्छे से अपना टाइम स्पेंड कीजिए और खुश रहिए तब तक के लिए मैं मिलती हूँ आप लोगों के साथ मेरे किसी नए वीडियो और ब्लॉग को लेके तब तक के लिए बाइ बाइ गुद नाइट और टेक कियर